2024 का welcome करते हुए Rani's Kitchen के व्यूअर्स को हैप्पी न्यू ईयर बोलते हुए पनीर महाशय फर्स्ट टाइम Rani's Kitchen में फिर से आ रहे हैं। हाँ, हो गया तुम्हारा, थोड़ा सा लेट क्या हो जाओ, सारे इंग्रेडिएंट्स अपना इंट्रो देने लग जाते हैं। चलो अच्छी बात है, किसी न किसी बहाने मेरी हेल्प तो कर रहे हैं। अब इस पे ऐड करेंगे चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो। आते ही मैंने खिला दिए मसाले, देगी मिर्च, जीरा पाउडर, थोड़ा सा नमक। किचन क्वींस है ना, जब तक किसी को खिला ना ले मन नहीं भरता। वो कहते हैं ना, मन जीते जग जीत। अगर आपने अपना ही मन जीत लिया तो समझो कि आपने पूरे जग को जीत लिया। किसी भी बात की शुरुआत अपने खुद से करनी चाहिए, है ना। सामने वाले किसी भी व्यक्ति के साथ अगर हम जैसा व्यवहार करेंगे उसके बारे में सोचना चाहिए कि अगर वो हमारे साथ करेगा तो कैसा होगा। और अगर एक बार ये बात हमारे दिमाग में बैठ गई ना कि जैसे को तैसा मिलता ही है, तो बुराइयां अपने आप ख़त्म हो जानी हैं। पर नहीं, हम सोचते हैं कि हम जो कर रहे हैं वो सही है। ऐसा नहीं है। करने वाला वो रब है, जो करता है वही करता है। पर हमें अपने कर्म सही रखने चाहिए। ज्ञान की बातें तो चलती रहेंगी। पनीर को थोड़ा सा फ्राई करना है। ये बचे हुए पीसेस हैं, इसे भी हमने थोड़ा सा मसाला खिला दिया। इसे हम गार्निश करने के काम में लाएंगे। बड़े प्यार से अल्टी पल्टी करते जाइए और इसे गोल्डन ब्राउन होते तक रोस्ट करना है। जब हम कोई चीज़ रोस्ट करते हैं तो दिमाग में रखिए कि हम अपनी बुराइयों को रोस्ट कर रहे हैं, अपनी बुराइयों को जला रहे हैं। <laughs> एक बात याद रखनी है कि बुराइयां का जल, जलाते जलाते ऐसा न हो कि आपने इसे काला स्वा कर दिया और कुछ टेस्ट नहीं आया। ध्यान में रखिए कि आप कुछ पका भी रहे हैं जिसका टेस्ट भी आना चाहिए। मतलब कि इतने भी अच्छे मत बनो कि आपकी जो बुराइयां हैं वो अब क्या ही बोलूं। चलिए, गोल्डन ब्राउन हो गया। अब इसे उस पैन पे निकाल देते हैं जहाँ से इसने स्टार्ट किया था। देखा ना आपने कितना सादगी से पहले वाइट कलर का था। रंग तो हर कोई बदलता है, पर अच्छे रंग बदलो।
अच्छे काम करो, अच्छी बातें करो ताकि लोग आपको याद रख सके। अब इसे एक बाउल पे निकाल लेते हैं। मैंने तो शुरुआत कर दी है अच्छी यादों की। चलिए पनीर महाशय के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। हम ऑयल पे ऐड करेंगे तेज पत्ता, लौंग, इलायची, दालचीनी का टुकड़ा, काली मिर्च। इसे सौटे करेंगे। बातों बातों में हम तो ये बताना भूल ही गए कि हम क्या बना रहे हैं। एक्चुअली हम बना रहे हैं Paneer Masaledar. अब ऐड कर दिए प्याज, हरे मिर्च, अदरक के मोटे मोटे पीसेस, लहसुन की कलियां 10 से 12। इसका कच्चापन दूर होते तक इसे फ्राई करेंगे। पनीर कोई आपके लिए नया नहीं है, इसे कई तरीकों से बनाया जाता है, पर यह है कि हमें अलग-अलग कोशिश करते रहना चाहिए ताकि टेस्ट अलग आ सके। अब ऐड कर दिए टमाटर, इसे भी मिक्स करके रोस्ट करेंगे। गुण तो जी सबके अंदर छुपे होते हैं। जिस प्रकार हम पनीर को अलग-अलग रूप में पेश करते हैं, उसी तरह हमें अपने गुणों को भी अच्छे कामों से अच्छे तरीके से बना के दिखा के लोगों को पेश करना चाहिए, बताना चाहिए कि हम कितने अच्छे हैं, हम कितने अच्छे काम कर सकते हैं। इसे एक जार में ऐड कर देंगे। ठंडा हो जाएगा तो उस पर दही ऐड कर देंगे। फिर इसका हम बना लेंगे फाइन पेस्ट। पर ना अच्छा बन जाओ बोलना आसान है, अच्छा बनना बहुत मुश्किल। पर ना कोशिश होती है कामयाब, और हमें कोशिश करते रहना चाहिए। अब उस फाइन पेस्ट को फ्राई करेंगे। राई जीरा ऐड करने के बाद हल्दी, लाल मिर्च, नमक और धनिया पाउडर, थोड़ा इसे सौटे करेंगे। उसके बाद आ जाएगा वो पेस्ट सारे मसालों वाला। बस इसके बाद तो mixing and mixing and mixing. ठंड बहुत है इसलिए गरम मसाला ऐड किया, गरम हो गया और मैडम धनिया को भी जल्दी आना है, इसे भी बहुत ठंड लग रही है। गरम गरम मसाले में आ जाएगी तो उसकी ठंड दूर हो जाएगी। तेज पत्ता निकाल लिया था, बाद में ऐड कर लिया। साथ में खाने के लिए भी कुछ बनाना है, सादी रोटी बनानी है, ये ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और इसे हम फ्राई कर लेंगे देसी घी में। दोनों साइड से फ्राई करके रेडी कर लीजिए, क्योंकि मसालेदार पनीर भी रेडी है समझो।
ऑयल आउट आ चुका है और अब आएंगे पनीर के गोल्डन ब्राउन पीसेस। सारे पीसेस को हमें इस मसाले में डुबा देना है। और एक राज की बात बताऊं, कहीं हम सफ़र में जाते हैं तो क्यों हम हर बार आलू और करेला लेके जाएं, हम Paneer Masaledar भी लेके जा सकते हैं। और जैसे ही आप ट्रेन में टिफ़िन खोलेंगे, वहाँ बैठे आसपास सारे लोग बोल उठेंगे, अरे वाह यार, क्या खुशबू आ रही है, क्या सब्जी लाए हो आप। बताना होगा तो बता देना, नहीं तो कह देना मैं क्यों बताऊं। इसे कर दीजिए कवर और खुल जा सिम सिम। चलिए जनाब, इसे करते हैं डिश आउट। मुझे मेरी यूट्यूब फैमिली एंड फ्रेंड्स पसंद आते हैं और शायद पनीर को ये वाला बाउल पसंद आ गया है। स्टार्टिंग से लेके एंड तक इसने इसका साथ नहीं छोड़ा और वैसे ही हमें भी किसी का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। क्या पता कब कौन किसके काम आ जाए। आने का तो क्या ही कहना, धनिया मैडम से फुर्सत मिले तब ना, इसे हर जगह टपकना है। चलिए कोई बात नहीं, हमें शो स्टॉप करने के लिए एक मॉडल भी तो चाहिए। हाँ, वो जो हमने पीसेस किए थे फ्राई, उससे कर दिया गार्निश। और अब, अब तो खाने की बारी। पनीर जी छुप चुके हैं मसाले में। फटाफट बनाइए और इससे चेक कीजिए कि वो मसाले के अंदर हैं भी या गायब हो चुके हैं। चलिए हम चेक करते हैं। हैं, हैं, इसके अंदर हैं। Thank you for watching. Be safe, be happy.